आज हम बनाएंगे पनी टिक्का सुलारा एर फ्रायर में एक बहुती सुंदर डिजाइन इसमें है अनेक कुपी मोड जिसमें आप बना सकते हैं कई प्रकार के व्यांजों एक क्लिप से आसानी से खुड़ने वाला हाई ग्रीन नौन सिक कोटिंग वाली बास्केट मैंने बनाने के लिए बड़े बोल में एक काप गाड़ी दहीं डालिये उसने जाएगा एक बड़ा चम्मच अग्रप लसुन का पेस्ट एक बड़ा चम्मच सरसो का तेल एक छुटा चम्मच धनिया पाउडर एक छुटा चम्मच गरम मसाला एक छोटा चमवच देगी मिर्च आधा चमवच हल्दी नमक स्वादनुसार एक बड़ा चमवच बेसल एक छोटा चमवच कसूरी मेथी इसे हम अच्छे से हाथों से मसल लेगे इसे अब हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि ये पूरा कपूरा सामान हो जाए इसमें अब जाएगा आधा कप कटा हुआ टमाटर आधा कप कटा हुआ शिमला मिर्च आधा कप कटा हुआ प्याज और आधा किलो पनीर जो हमने एक इंच की क्यूब्स में काट लिया है अब इस सारे मिश्रम को बहुत हलके हाथ से हम मिला लेंगे मिलाने के बाद आपका पनीर मैरिनेट करने लिए त्यार है इसे एक से दो गंदे तक फ्रिज में रख लिजिए अब आफ फ्रायर को हम तंदूर मूल पर लेकर आएंगे इसे अब 24 मिनट पर लेकर आएंगे और प्री हीट करने के लिए रख लीजिए मैंने लख़ी के कुछ सीख को 15-20 मिनट के लिए पानी में विगोल लिया है अब इसमें मैं अपने पनीर टिका को फिरूने लगोगी सबसे पहले मैं डालूँगी एक शिमला मर्ची फिर उसके बाद एक पनीर का पीस उसके बाद इसमें मैं लगाऊंगी एक तमाटर का पीस फिर एक पनीर का पीस और आखिर में एक प्याज का पीस इस विदी से आप सारे के सारे मैरिनेट के टिका त्यार कर लेजिए एर फ्रायर प्री हीट हो चुका है बास्केट को बहा निकाले और उसमें एक गोल अकार के पार्च में पेपर को रख दीजिए अब इसमें हम अपने पनीर टिका के सीख को भी रख लेंगे और इसे अब हम एक मिनिट के लिए एर फ्राय करेंगे एक मिनिट के लिए एर फ्राय करने के बाद इसमें हम ब्रश के सहारे से हलका सा तेल लगा लेंगे इसे अब हम तंदूर मोड पर आठ मिनिट के लिए एर फ्राय करेंगे आठ मिनिट के बाद बास्केट को बहार निकालिए चिम्टे के सहारे से हर सी को बहुत ही आराम से आप पलत लेजिए अब इसमें हम ब्रश के सहारे से पिर से थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसे तंदूर मूर्ट पे 8-9 मिनिट के लिए air fry करेंगे 8 मिनिट के बाद मेरे क्रिस्पी और जूसी पनीर टिक का तयार है इन्हें चिम्टे से आराम से air fry बास्केट से आप निकाल लीजिए आप चाहें तो इस पे इस वक्त हलका सा पिगला हुआ मख्धन भी लगा सकते हैं आपका गर्मा गर्म पनीर टिक का तयार है इसे लच्छा प्याज और हरी चट्नी के साथ सर्फ कीजिए आपका तयार है